हेलो फ्रेंस विल्कम बैक टू माई चानल लड़ने बेधने हैं तो आज के इस वीडियो में हम बहुत ही बेसिक लेवल का और बहुत ही इंपोर्टेंट सवाल लेकर आएं जैसे आपनों को दिख रहा होगा उपर आरोही करम और अब्रोही करम आज समझेंगे कि आरोही करम क् और इसको कैसे लिखेंगे तो इसके लिए बीडियो पेंट तक बने रहेगा इसकी बिल्कुल ही मत कीजेगा नहीं तो समझ में नहीं आएगी यह बहुत ही बेसिक लेवल का है यह क्लास 3 से तू सिंग स्टार्ट हो जाता है तो कोई जाना बहुत ही इंपोर्टेंट है तो चलिए बिना time बरबात की हम समझते हैं तो first में हम समझेंगे आरोहि रम जिसको हम बोल लिए तो बढ़ते करम भी बोलते हैं या बढ़ते करम एंगलीस में इसको बोलते हैं ascending order तो देखिए इसको समझते हैं प्रेंस देखिए मैंने एक rough page ले रखा है जिसमें आप असानी साथ को समझाते हैं आरोही करम क्या है जैसे counting कहीं होता है counting को अगर आप 1 2 3 4 5 6 7 या इसके आगे तक मतलब आगे तक लेते जाएगा लिखते जाएगा तो यह क्या हो गया बढ बढ़ते करम हो गया यह क्या लिख रहे हैं बढ़ते करम के जैसे लिख रहे हैं साथ हो गया आठो मतलब पूरा जितना counting हम इसके आगे ही लिखते जाएंगे या पढ़ते जाएंगे तो यह हमारा क्या हो गया आरोही करम मतलब बढ़ते करम इंग्लिस में भी है मैंने आप पर लिख रखा है नाम, इंगलीश में उसको बोलते हैं असेंडिंग ओडर, तो आप लोग कंफ्यूज मत हो येगा कि अगर आपको अरोही करम दिआपको पता हो, फिर उसमें दे दिया की बढ़ते करम लिखना है, तो यह असेंडिंग ओडर में लिखना है, तो आप पनफ्य करम तो चलिए इससे रिलेटर एक कोशन बताते हैं तो फ्रेंज देखिए आपको कोशन इस तरीके से आएगा जिसमें दिया होगा 10 से 20 तक आरोही करम उपर लिखा रहेगा कि आरोही करम में लिखना है 10 से 20 तक के अंको को तो कैसे लिखेंगे तो मैंने पहले ही बताया है कि बढ़ते करम को मतलब आगे के तरफ जो बढ़ते जाते हैं उसको हम बढ़ते करम के तरफ लिखेंगे तो होगा हमारा आरोही करम तो देखिए इसके इसके उपतर में हम क्या लिखेंगे 10 से हमको 20 तक में ही लिखना है तो 10 से स्टार्ट करेंगे 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 और 20 हमको 20 तक ही लिखना था तो 20 तक का आरोही करम मतलब बढ़ते करम का मैंने यह जो डिजिट है वो मैंने लिख लिया है ठीक अगर 20 तक का दे चार से पांस तक का दे चली एक और कोशन लेके समझते हैं तो फ्रेंस देखिए इसमें है 6 से 10 तक मतलब 6 से 10 तक का सेंडिक और्डर में हमको लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे उत्तर में देखिए आरोही करम में या बढ़ते करम में या ascending order इसको तीन नाम इंगलिस में बोले है तो ascending order नहीं तो आरोही करम आ अबरोही करम तो चली बढ़ते करम अब अबरोही करम समझते कि अबरोही करम क्या है तो जो आरोही करम है सेम उसका अपोजित अबरोही करम होता है अपोजिक का मतलब जैसे देखिए जैसे मैंने अरोही करम में आगे के तरफ लिखा है वैसे ही हम इसको पीछे के तरफ लिखें माली जी हम लेते हैं दोस दस, नौ, आठ, साथ, छो, पांच, चार, तीन, दो, एक ये क्या हुआ? घटते जा रहा है दस से कम, नौ, नौ से कम, आठ, आठ, से कम, साथ, साथ, से कम, छे मतलब घटते जा रहा है ये क्या है? बढ़ते जा रहा था तो इसलिए हम इसको बढ़ते करम भी बोलते है और ये घटते जा रहा है तो इसलिए इस अबरोही करम को हम घटते करम भी बोलते है इसको descending descending order इंग्लिश में बोलते हैं तो इस तरह से कितना भी डिजिट रहे वो घटते करम में जैसे 998, 97, 96, 95 ऐसे या तो उसको क्या बलेंगे घटते करम मतलब अब रोही करम तो इससे इसका question देखे कैसे आएगा इसका 10 से 1 तक ऐसे आपको question आएगा 10 से लेकर एक की संख्या को अब रोही करम में या बरते करम में लिखे या descending order में लिखे तो इसको हम कैसे लिखेंगे तो पहले 10 लिख लेंगे उत्तर में 10 लिखेंगे 9 लिखेंगे 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 तो यह क्या हुआ यह घटते करम हमारा हो गया ठीक ना जो घटते जाता है उसको घटते करम या अब रोही करम कहते है चलिए एक और question लेके समझाते है तो फिर देखें मैंने second छोटा सा question लिया है तो इसमें 5 से लेके 2 तक कहीं लिखना है तो क्या करेंगे 5, 5 से 4, 4 से 3, 3 से 2 तो यही तक हमको 2 तक ही लिखना है तो घटते करम में हम लिखें घटते करम या अब रोही करम या descending order और बढ़ते करम में जो आगे के तरफ जाए 10, 12, 13, 14, 15 तो इसको हम बोलते हैं आरोही करम या बढ़ते करम तो आई वोप आपको आरोही करम अब रोही करम का confusion अगर रहा होगा तो आप जरूर किलियर होगा होगा ना समझने की कोई चांस नहीं तो समझे आई तो वीडियो पर लाइक कोमेंट जरूर करतीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलिए क्योंकि इपॉर्टिन वीडियो आपको मिल सब्सक्राइब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए बाए